बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome back to my channel. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। और आज का जो टॉपिक है वो है Motivation. और इस वीडियो में हम इसके मीनिंग जानेंगे और इसकी जो डेफिनेशन है और इसकी जो Example है इसके थ्रू हम आप लोगों को समझाएंगे। और इसके अलावा जो इसके जो मेन दो टाइप है intrinsic motivation और extrinsic motivation, इसके दरमियान जो डिफरेंस है वो भी बताएंगे और इसकी जो Example है वो भी आप लोगों को समझाएंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको भी मज़ीद वीडियो आसानी से मिले और हमें भी सपोर्ट मिले। तो चलो शुरू करते हैं Motivation की मीनिंग से कि जो Motivation का जो वर्ड्स है इसका क्या मतलब है, इसका क्या मानी है। Motivation का जो मतलब है, जो मीनिंग है, इसका मतलब है why a person does something. मतलब कोई भी शख्स काम करता है तो क्यों करता है, ये जो क्यों करता है इसी का मतलब Motivation है। क्योंकि जो भी कोई काम करता है तो इसी के पीछे कोई फोर्स होता है, जो फोर्स होता है उसको मजबूर करता है काम करने को, इसी फोर्स को जो काम करता है इसको हम Motivation कहते हैं। अगर हम बात करें डेफिनेशन की, what is motivation? Motivation is the process that initiate, guide and maintain goal oriented behaviour. इसका मतलब ये है कि Motivation एक प्रोसेस है जो किसी भी आदमी को इनिशिएट करता है, मजबूर करता है कि वो काम कर ले और इसकी जो गोल ओरिएंटेड बिहेवियर है इसको मेंटेन रखे और इसको प्रॉपर गाइड करे उस काम करने के लिए, तो इसको हम Motivation कहते हैं। अब हम बात करते हैं कि Motivation के पीछे कौन-कौन से फोर्स है जो इंसान को मजबूर करते हैं कोई काम करने पे, जो कि एक फोर्स नहीं है जिसमें बायोलॉजिकल फोर्स भी आते हैं, emotional force, social force and cognitive force है जो ह्यूमन के गोल ओरिएंटेड बिहेवियर है उसको एक्टिवेट करते हैं। ये तमाम जो फोर्स है मैंने जो बताया, बायोलॉजिकल, सोशल, इमोशनल, ये इंसान को क्या करता है, मोटिवेट करता है। किस तरह मोटिवेट करता है, जैसा कि कोई जो एक्स्ट्रा वेट है उसको लॉस करना चाहते हैं तो मोटिवेट करता है ये फोर्स। और इसके अलावा कोई प्रमोशन चाहता है काम करने में तो इंसान क्या करता है, फिर मेहनत दुगना करता है, तो ये क्या हो गया, एक Motivation हो गया। इसी तरह हर एक फोर्स अपना अपना काम करता है और इंसान को मोटिवेट करता है। Motivation की वजह से आप अपने गोल के करीब जाता है और अपना जो गोल है उसको अचीव करते हैं। अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ Motivation की। Motivation की जो मेन टाइप है वो दो है, intrinsic motivation और जो दूसरा है वो है extrinsic motivation. Number one, intrinsic motivation. Intrinsic motivation का जो डेफिनेशन है वो ये है, the doing of an activity for its inherent satisfaction.
rather than for some separable consequence. मतलब कोई भी काम करना जो बग़ैर कोई प्रेशर, जो आउटसाइड का जो प्रेशर है या कोई फोर्स है, इसके बगैर अपने इंजॉयमेंट के लिए, अपने satisfaction के लिए जो काम करना, इसको हम intrinsic motivation कहते हैं। जैसे कि किसी को बुक रीडिंग का शौक़ होता है तो वो ख़ुद बुक रीड करता है, ख़ुद लाइब्रेरी जाके बुक पढ़ता है। इसी को कुछ भी नहीं, मतलब लोग प्रेशर नहीं करता कि आप बुक लाजमी पढ़, लेकिन उसको शौक़ है तो वो हॉबी के तौर पर बुक पढ़ता है। ये क्या बना? ये intrinsic motivation बना। और इसके अलावा जो लोग एक्सरसाइज करते हैं वो अपने आप को फिट रखना चाहते हैं और जो स्ट्रेस है उसको कम करना चाहते हैं, तो वो क्या करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, अपनी मर्ज़ी से करते हैं। ये भी intrinsic motivation में आते हैं। इसके अलावा एक तहकीक के मुताबिक intrinsic जो motivation है ये लड़कियों में ज़्यादा है, क्योंकि लड़कियाँ जो है ना अपनी मर्ज़ी से काम ज़्यादा करते हैं। जैसा कि अपनी पसंदीदा खाने बनाना या कोई डिज़ाइन वगैरह करना, ये लड़कियों की क्या बना? Intrinsic motivation. दूसरा टाइप जो motivation का है वो है extrinsic motivation. Extrinsic का मतलब ये है कि आप मोटिवेट होना जो बाहर मतलब प्रेशर है, जो फोर्स है, इसी के बाद आप मोटिवेट होना, इसको क्या हम क्या कहते हैं? Extrinsic motivation. और जो डेफिनेशन है वो ये है, your behaviour is motivated by an external factor pushing you to do something in hope of earning a reward. इसका मतलब ये हुआ कि कोई बाहर का जो फैक्टर है, जैसे कि स्कॉलरशिप है, वो आपको मजबूर करता है कि आप स्टडी कर ले और अच्छी खासी नंबर ले ले ताकि आपको स्कॉलरशिप मिले। जो स्कॉलरशिप है ये क्या बना? आपका extrinsic motivation बना। जब आप अच्छी तरह नंबर लेंगे, अच्छी तरह पढ़ेंगे तो आपको जो गवर्नमेंट है वो स्कॉलरशिप देगा। ये क्या बना? आपको एक रिवार्ड दिया और ये क्या बना? Extrinsic motivation हो गया। Extrinsic motivation में भी आप तो बुक पढ़ लेते हैं, लेकिन आप बुक अपनी मर्ज़ी की बुक नहीं पढ़ते, अपनी इंजॉयमेंट और satisfaction के लिए बुक नहीं पढ़ते। आप बुक पढ़ते हैं टेस्ट क्लियर करने के लिए, एग्ज़ाम पास करने के लिए। इसी तरह आप घर तो साफ़ कर लेते हैं, मतलब आप घर इसी वजह से साफ़ नहीं करते कि आप सेटिस्फाई हो जाए, आप इसलिए सफाई करते हैं कि कोई विजिटर आने वाला है, कोई मेहमान आने वाला है। जब इसी के थ्रू आप सफाई या रीडिंग करता है या कोई भी काम करते हैं, जैसे कि एक्सरसाइज तो कर लेते हैं ताकि मेरा वेट लूज़ हो जाए, इसी की वजह से नहीं करता कि मुझे थोड़ा सा रिलीफ मिले। तो ये क्या बना आपकी extrinsic motivation. ये था आज का टॉपिक जो कि motivation और इसके जो मेन दो टाइप है इनके हवाले से था। मज़ीद टॉपिक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करो और आप लोगों का बहुत शुक्रिया जो सपोर्ट आप करते हैं। Thank you, अल्लाह हाफिज़।